हाय बच्चों, welcome to Paper Hacker YouTube channel. आज हमने देखेंगे जो है वन लाइनर क्वेश्चन। एमसीक्यू मैंने टोटल डाल दिए वीडियो में और आप लोग पीडीएफ फाइल जाके वहाँ से साइट पे डाउनलोड कर सकते हैं। एमसीक्यू में सारा आप लोग को क्वेश्चन मिल जाएगा। टोटल क्वेश्चन एमसीक्यू का डिटेल से उतना में से पूछेगा ही पूछेगा, उतना आप रट लीजिए, पास हो जाएगा, पास की गारंटी है, ठीक है। तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है, पास करने में कोई रोक नहीं सकता, उतना एमसीक्यू आप लोग के लिए काफ़ी है। जितना मैंने वीडियो में डाल दिया है वो लोग आप, आप लोग वो देख लीजिए। अब जो है वन लाइनर आज क्वेश्चन देखेंगे। अब वो एमसीक्यू क्वेश्चन पीडीएफ से भी आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। अब वन लाइनर आज क्वेश्चन देखते हैं, ठीक है। वन लाइनर क्वेश्चन क्या है, इस वीडियो को देखते रहिएगा, लास्ट तक बने रहिएगा। वन लाइनर क्वेश्चन भी एक भी नहीं छूटेगा, पास की गारंटी, ठीक है। तो देखिए वन लाइनर क्वेश्चन बच्चों क्या कर रहा है, BA part one semester second का सब्जेक्ट शिक्षा जो है वन लाइनर क्वेश्चन उसका देखेंगे हम लोग। वन लाइनर क्वेश्चन क्या है, देखिए वन लाइनर क्वेश्चन देखिए बच्चों, यहाँ जो है फिल इन द ब्लैंक्स है, इसको पूर्ति करना है। वन लाइनर क्वेश्चन भी आता है, कंपलसरी है, हमेशा पूछता ही पूछता है। तो ये इतना कर लीजिएगा, आप लोग का कंप्लीट हो जाएगा, वन लाइनर भी एक भी नहीं छूटेगा, ठीक है। देखिए यहाँ फर्स्ट नंबर क्वेश्चन देखिए, परा एवं अपरा विद्या। और ये वन लाइनर क्वेश्चन भी ध्यान दीजिएगा बच्चों, वन लाइनर क्वेश्चन भी जो है ये सब्जेक्टिव में जितने लॉन्ग टाइप और शॉर्ट टाइप पढ़ाए हुए हैं और एमसीक्यू में जितने आप लोग किए हुए हैं उन्हीं सबसे ये रिलेटेड है, कोई अलग नहीं है। वो आप लोग उस वीडियो को देख लेंगे और उस वीडियो को समझ लेंगे तो एक भी इसमें से भी नहीं छूटेगा। तो उस वीडियो को देखना कंपलसरी है, उस वीडियो को आप लोग देख लीजिएगा और इसको भी बनाने में कोई दिक्कत ही नहीं हो, एक बार में बना लीजिएगा, ठीक है। तो उसी सबसे ये भी रिलेटेड है, कोई डिफरेंस नहीं है, कोई अलग नहीं है, ठीक है। तो उस वीडियो को देखिए, उसके बाद इसको बनाइए, ठीक है। आसानी से देखते हैं, बहुत आसान क्वेश्चन है। ये पहले भी मैंने बताया हुआ है क्वेश्चन, पिछले वीडियो में एमसीक्यू में भी बताया हुआ है और सब्जेक्टिव में बताया हुआ। परा एवं अपरा विद्या कालीन शिक्षा से संबंधित है डैश। तो परा और अपरा विद्या किससे संबंधित है बच्चों? उत्तर वैदिक हो जाएगा। वैदिक से परा एवं अपरा विद्या जो है वो संबंधित है। वैदिक कालीन शिक्षा का प्रमुख केंद्र था, कौन था? वो था गुरुकुल। ये तो सभी जानते हैं। वैदिक कालीन शिक्षा का प्रमुख केंद्र क्या था? वो गुरुकुल था। इजी है। <coughs> थर्ड नंबर देखिए, उपनयन व समावर्तन। उपनयन व समावर्तन संस्कार में प्रचलित थे कौन? वैदिक कालीन शिक्षा। उपनयन व समावर्तन संस्कार वैदिक कालीन शिक्षा में क्या थे? प्रचलित थे, ठीक है। वैदिक काल में एक वेद का अध्ययन काल था, कितना वर्ष था? वो था बारह वर्ष। एक वेद का अध्ययन काल कितना था? बारह वर्ष, ठीक है। वैदिक कालीन शिक्षा डैश केंद्रित थी, अध्यापक पर केंद्रित थी। वैदिक कालीन शिक्षा किस पर केंद्रित थी? अध्यापक पर। वैदिक कालीन शिक्षा का स्वरूप डैश था, आध्यात्मिक था। वैदिक कालीन शिक्षा का स्वरूप कैसा था? आध्यात्मिक था। डैश काल में छात्र अपने गुरु के परिवार में रहते थे। वैदिक काल में जो है छात्र अपने गुरु के परिवार में रहा करते थे। एट नंबर देखिए, वैदिक काल में दो वेद का अध्ययन करने वाला छात्र डैश।
सॉरी, वैदिक काल में दो वेद का अध्ययन करने वाला छात्र जो है वो डैश कहलाता था। क्या कहलाता था? बसु। वैदिक काल में दो वेद का अध्ययन करने वाला छात्र क्या कहलाता था? वो कहलाता था वसु कहलाता था। नाइन नंबर क्वेश्चन देखते हैं बच्चों इसी तरह। नाइन नंबर क्वेश्चन क्या है? नाइन नंबर क्वेश्चन देखिए, नालंदा विश्वविद्यालय डैश कालीन शिक्षा प्रणाली का विख्यात केंद्र था। पढ़े हुए हैं आप लोग, बताइए। वो बौद्ध शिक्षा का केंद्र, नालंदा विश्वविद्यालय बौद्धकालीन शिक्षा प्रणाली का विख्यात केंद्र था। ठीक है, टेन नंबर क्वेश्चन देखते हैं। पब्जा संस्कार का संबंध डैश शिक्षा से था। किससे था? बौद्धकालीन शिक्षा से। पब्जा संस्कार का संबंध बौद्धकालीन शिक्षा से था। ठीक है, इलेवन नंबर क्वेश्चन देखिए, डैश में शिक्षा मठ व बिहारों में दी जाती थी। किसमें दी जाती थी? बौद्ध काल में। बौद्ध काल में जो है शिक्षा मठ व बिहारों में दिया जाता था। ठीक है, अब देखिए ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन, प्राच्य पाश्चात्य विवाद प्रारंभ डैश से हुआ। ठीक है, 1813 से। प्राच्य पाश्चात्य विवाद प्रारंभ हुआ कब? 1813 से, याद रखिएगा। ठीक है, अब देखिए जो है नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है वो जो है <clears throat> देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो है thirteen number question, thirteen number question जो है देखिए ध्यान दीजिएगा कि क्या कह रहा है थर्टीन नंबर क्वेश्चन। डैश और डैश इस्लामी शिक्षा के प्रमुख केंद्र थे। बता ही सकते हैं आप लोग कि क्या थे? मकतब और मदरसा जो थे वो इस्लामिक शिक्षा के केंद्र हुआ करते थे, मकतब और मदरसा। फोर्टीन नंबर क्वेश्चन देखिए, डैश रस्म में मुस्लिम काल में बालक की औपचारिक शिक्षा प्रारंभ होती थी। कब? बिस्मिल्लाह खां रस्म में जो है मुस्लिम की जो है मुस्लिम काल में बालक की औपचारिक शिक्षा प्रारंभ की जाती थी। ठीक है बच्चों, अब देखिए फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन क्या कर रहा है। फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन, मैकॉले भारत में वर्ष कब आया? तो ये कब आया? 1834 में। मैकाले भारत में जो है वर्ष 1834 में आया, याद कर लीजिएगा। सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन देखिए, डैश ने सबसे पहले भारत में एक शिक्षा नीति निर्धारित की। किसने निर्धारित की? चार्ल्स वुड ने। किसने निर्धारित किया? चार्ल्स वुड ने सबसे पहले भारत में एक शिक्षा नीति का निर्धारण किया। देखिए अब आगे देखिए सेवनटीन नंबर क्वेश्चन देखिए बच्चों, सेवनटीन नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है? सेवनटीन नंबर डैश कहाँ भारत के लोगों का पुनरुत्थान अंग्रेजी शिक्षा द्वारा ही संभव हो पाया, यह कहा था। किसने कहा था? लॉर्ड मैकाले। लॉर्ड मैकाले ने क्या कहा था कि भारत के लोगों का पुनरुत्थान जो है अंग्रेजी शिक्षा के द्वारा ही संभव हो पाया। ठीक है, अब 18 नंबर क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है। डैश शिक्षा को कंपनी का पुनीत व आवश्यक कर्तव्य बताया। डैश शिक्षा को कंपनी का पुनीत व आवश्यक कर्तव्य बताया। 1813 का आज्ञा पत्र जो है कंपनी का पुनीत व आवश्यक कर्तव्य बताया गया। ठीक है, 19 नंबर क्वेश्चन देखिए क्या है। प्राच्य पश्चात विवाद का अंत डैश के विवरण पत्र द्वारा हुआ। ठीक है, तो लॉर्ड ऑकलैंड, लॉर्ड ऑकलैंड प्राच्य व पश्चात विवाद का अंत जो हुआ वो लॉर्ड ऑकलैंड के विवरण पत्र द्वारा हुआ। ठीक है, ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन देखिए, वुड का घोषणा पत्र सन डैश प्रस्तुत किया गया। कब प्रस्तुत किया गया? अठारह सौ चौवन में। अठारह सौ चौवन में जो है वुड का घोषणा पत्र प्रस्तुत किया गया। अब देखिए ट्वेंटी वन नंबर क्वेश्चन बच्चों, क्रमबद्ध विद्यालयों का सुझाव किसका? क्रमबद्ध विद्यालयों का सुझाव डैश ने दिया। किसने दिया? अठारह सौ चौवन के वुड घोषणा पत्र ने जो है क्रमबद्ध विद्यालयों का सुझाव दिया। ठीक है, अब 22 नंबर देखिए, शिक्षा के निस्यंदन, शिक्षा के निस्यंदन या अधोगत छनाई सिद्धांत के डैश प्रतिपादक थे। कौन थे? मैकॉले थे। कौन थे? मैकॉले। शिक्षा के निस्यंदन या अधोगत छनाई के सिद्धांत के प्रतिपादक जो थे वो मैकॉले थे। अब देखिए 23 नंबर क्वेश्चन बच्चों, 23 नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि कलकत्ता, बंबई व मद्रास, कौन कौन? कलकत्ता, बंबई व मद्रास विश्वविद्यालय की स्थापना की सिफारिश डैश ने दी। किसने दी? अठारह सौ चौवन में चार्ल्स वुड ने जो है कलकत्ता, बंबई व मद्रास विश्वविद्यालय की स्थापना की सिफारिश की थी। ठीक है, अब देखते हैं 24 नंबर क्वेश्चन क्या है। डैश घोषणा पत्र को भारतीय शिक्षा का महाअधिकार पत्र कहा गया। किस घोषणा पत्र को? अठारह सौ चौवन के वुड के घोषणा पत्र को जो है भारतीय शिक्षा का महाअधिकार पत्र कहा गया है। ठीक है, 25 नंबर देखिए क्या है। शिमला शिक्षा सम्मेलन का आयोजन 1901 में डैश द्वारा किया गया। किसके द्वारा किया गया? लॉर्ड कर्जन के द्वारा। लॉर्ड कर्जन के द्वारा जो है शिमला शिक्षा सम्मेलन का आयोजन 1901 में किया गया। 26 नंबर देखिए, इसी तरह बच्चों बने रहिए वीडियो में, देखते रहिए लास्ट तक। एडम ने 1835 से 38 के बीच कौन? एडम ने डैश प्रतिवेदन प्रस्तुत किया। वो कौन किया? तीन। एडम स्मिथ ने 1835 से 1838 के बीच तीन प्रतिवेदन प्रस्तुत किए। ठीक है, 27 नंबर देखिए, भारतीय विश्वविद्यालय आयोग का लॉर्ड कर्जन ने डैश में गठन किया 1902 में। भारतीय विश्वविद्यालय आयोग का लॉर्ड कर्जन ने 1902 में जो है गठन किया था। भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम डैश में पारित हुआ 1904 में। <coughs> भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम जो है 1904 में पारित किया गया। 29 नंबर क्वेश्चन देखते हैं बच्चों। सैंडलर कलकत्ता विश्वविद्यालय डैश में नियुक्त किया गया। सैंडलर जो है कलकत्ता विश्वविद्यालय को जो है कब नियुक्त किए ये पूछ रहा है। तो 14 सितंबर 1917 को जो है सैंडलर ने कलकत्ता विश्वविद्यालय को नियुक्त किया। 14 सितंबर 1917 को सैंडलर। प्रथम भारतीय शिक्षा आयोग के अध्यक्ष डैश थे सर विलियम हंटर। प्रथम भारतीय शिक्षा आयोग के अध्यक्ष जो थे वो सर विलियम हंटर थे। Thirty number question. Thirty one देखिए, सन 1902 में भारत में विश्वविद्यालयों को संख्या डैश तीन थी। 1902 में भारत की विश्वविद्यालयों की संख्या कितनी थी? वो तीन हुआ करती थी, ठीक है। थर्टी टू नंबर देखिए, गोखले ने प्राथमिक शिक्षा संबंधी बिल सन डैश में पेश किया 1911 में। गोखले ने प्राथमिक शिक्षा संबंधी बिल जो है 1911 में प्रस्तुत पेश किया। भारत में आधुनिक शिक्षा का जनक डैश कहा गया है किसको? चार्ल्स लॉर्ड मैकाले होगा। आधुनिक शिक्षा का जनक जो है किसे बोला गया है? वो चार्ल्स ग्रांट को बोला गया, ठीक है। आगे देखिए यहाँ थर्टी फोर नंबर क्वेश्चन जो है क्या होगा। गोखले बिल का संबंध डैश से था, प्राथमिक शिक्षा से था, आंगनबाड़ी व बालवाड़ी, आंगनबाड़ी व बालवाड़ी। देखिए यहाँ आंगनबाड़ी व बालवाड़ी, आंगनबाड़ी व बालवाड़ी जो है गोखले बिल का संबंध था प्राथमिक शिक्षा से, ठीक है। थर्टी फाइव नंबर देखिए, हरटांग समिति का गठन डैश में हुआ था सन 1927 में। 1927 में जो है हरटांग समिति का गठन हुआ था, ठीक है। बनारस हिंदू कॉलेज की स्थापना डैश में हुई थी सन उन्नीस सौ सत्रह सौ इक्यानवे में जो है बनारस हिंदू कॉलेज की स्थापना हुई थी सत्रह सौ इक्यानवे में। डैश ने कहा है कि सरकार को शिक्षा के क्षेत्र से स्वयं को पूरी तरह हटा लेना चाहिए। कौन बोला था? हंटर आयोग। हंटर आयोग जो आया था वो बोला था कि सरकार को शिक्षा के क्षेत्र से स्वयं को पूरी तरह हटा लेना चाहिए। थर्टी एट नंबर इसी तरह देखते हैं बच्चों, थर्टी एट नंबर क्वेश्चन क्या है कि अपव्यय व अवरोधन की समस्या के बारे में डैश बताया गया हरटांग समिति ने। अपव्यय या अवरोधन की समस्या के बारे में हरटांग समिति ने बताया। थर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन देखिए, लॉर्ड मैकाले ने अपना विवरण पत्र सन डैश में प्रस्तुत किया 1835 में। 1835 में जो है लॉर्ड मैकाले ने अपना विवरण पत्र सन 1835 में प्रस्तुत किया। 14 नंबर क्वेश्चन देखिए, भारत में अपव्यय और अवरोधन की समस्या डैश से मुख्य रूप से संबंधित है। किससे संबंधित है? प्राथमिक शिक्षा से। भारत में अपव्यय व अवरोधन की समस्या प्राथमिक शिक्षा से मुख्य रूप से संबंधित है। ठीक है 41 नंबर देखिए। पूर्व प्राथमिक विद्यालयों में डैश आयु वर्ग के बच्चे शिक्षा ग्रहण करते हैं। तीन से छह वर्ष के बच्चे जो है वो पूर्व प्राथमिक विद्यालयों में आयु वर्ग में बच्चे शिक्षा ग्रहण करते हैं, तीन से छह वर्ष की आयु वर्ग वाले। ठीक है 42 नंबर देखिए बच्चों, इसी तरह 42 नंबर क्या कह रहा है कि 42 नंबर क्या है, देखिए ध्यान दीजिएगा कि डैश ने कहा है कि बालक का थोड़ा सा इसमें जो है दिख नहीं रहा अच्छे से, तो आप लोग ध्यान दीजिएगा। ने कहा है कि बालक का मस्तिष्क एक कोरी स्लेट से समान होता है। हम पढ़ दे रहे हैं, दो बार रिपीट कर देंगे कि डैश ने कहा है कि बालक का मस्तिष्क एक कोरी स्लेट से समान होता है। कौन बोला है? लॉक महोदय ने। लॉक महोदय ने कहा है कि बालक का मस्तिष्क एक कोरी स्लेट से समान होता है। ठीक है, 43 नंबर देखिए, किंडरगार्टन पहले भी बताए हुए हैं, डैश के केंद्र विद्यालय हैं, केंद्र विद्यालय हैं। किंडरगार्टन पूर्व प्राथमिक विद्यालय जो है किंडरगार्टन के केंद्र विद्यालय हैं। ठीक है, 44 नंबर, शिशुओं की देखभाल व शिक्षा पर ध्यान देने के लिए डैश कार्यक्रम प्रारंभ किया गया। कौन कार्यक्रम प्रारंभ किया? समेकित बाल विकास सेवा। शिशुओं की देखभाल व शिक्षा पर ध्यान देने के लिए समेकित बाल विकास कार्यक्रम प्रारंभ किया गया। 45 नंबर देखिए बच्चों, 45 नंबर क्या कर रहा है, वर्तमान में, वर्तमान में पूर्व प्राथमिक शिक्षा के बारे में जो का ढांचा डैश शिक्षा नीति से दिया गया है 2020। वर्तमान में जो है पूर्व प्राथमिक शिक्षा के बारे में शिक्षा का ढांचा जो दिया गया है वो 2020 की शिक्षा नीति के द्वारा दिया गया है। प्राथमिक विद्यालयों में पढ़ने वाले छात्रों की आयु जो है डैश वर्ष के मध्य होती है। 6 से 14 वर्ष के मध्य जो है प्राथमिक विद्यालय में पढ़ने वाले छात्रों की जो आयु होती है वो 6 से 14 वर्ष के बच्चों के मध्य होती है। ठीक है, डैश के अनुसार बच्चों को प्राथमिक शिक्षा पूरी करने से पूर्व किसी भी कक्षा में स्कूल छोड़ना अपव्यय है। वो कौन है? हार्टोग समिति के द्वारा। हार्टोग समिति के अनुसार बच्चों को प्राथमिक शिक्षा पूरी करने से पूर्व किसी भी कक्षा से स्कूल छोड़ना अपव्यय है। कौन बोला था? हार्टोग समिति। अब देखते हैं बच्चों अगला क्वेश्चन 48 नंबर जो है क्या कह रहा है। 48 नंबर क्वेश्चन जो है ध्यान दीजिएगा, पहुंच व समता, पहुंच व समता, यही कह रहा है ना, पहुंच व समता जो है access and equity, access and equity से संबंधित है। डैश से संबंधित, किससे? प्राथमिक शिक्षा से व माध्यमिक शिक्षा से।
पहुंच व समता, एक्सेस एंड इक्विटी जो है प्राथमिक शिक्षा व माध्यमिक शिक्षा से संबंधित। 49 नंबर देखिए यहाँ, प्राथमिक शिक्षा को सार्वभौमिक बनाने के रास्ते में डैश समस्याएं हैं। सार्वभौम व्यवस्था है, सार्वभौम नामांकन है, कि छात्र का स्कूल जाने से रुकना है। प्राथमिक शिक्षा को सार्वभौमिक बनाने के रास्ते में जो है सार्वभौम व्यवस्था, सार्वभौम नामांकन और छात्र का स्कूल ले जाने से रुकने की समस्याएं हैं, ये है। ठीक है, डैश में संविधान संशोधन द्वारा शिक्षा को समवर्ती सूची में शामिल किया गया है। किस संविधान संशोधन द्वारा? 1976वें संविधान संशोधन द्वारा जो है शिक्षा को समवर्ती सूची में शामिल किया गया। शिक्षा को समवर्ती सूची में शामिल किया गया। समवर्ती सूची में कौन आते हैं? राज्य और केंद्र दोनों आते हैं। ठीक है, 51 नंबर देखिए, इसी तरह 51 नंबर क्या कर रहा है बच्चों, 51 नंबर ध्यान दीजिएगा। नई शिक्षा नीति 1986 में डैश के लोगों के लिए निरक्षरता उन्मूलन कार्यक्रम चलाया गया। नई शिक्षा नीति 1986 में डैश के लोगों के लिए निरक्षरता उन्मूलन कार्यक्रम चलाया गया। 15 से 35 आयु वर्ग के बच्चों के लिए जो है 1986 में निरक्षरता उन्मूलन कार्यक्रम चलाया गया। ठीक है, माध्यमिक शिक्षा के लिए निर्धारित मानकों को डैश लागू कर सकती है। कौन? एनसीईआरटी। माध्यमिक शिक्षा के लिए निर्धारित मानकों को एनसीईआरटी जो है वो लागू करती है। ठीक है बच्चों, ध्यान दीजिएगा। लास्ट क्वेश्चन 53 नंबर, डैश के सुझाव के अंतर्गत कहा गया है कि माध्यमिक स्तर पर सेमेस्टर को लागू किया जाए। किस स्तर पर सेमेस्टर को लागू किया जाए? माध्यमिक स्तर पर सेमेस्टर को लागू। ये क्या शिक्षा नीति? राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 के सुझाव के अंतर्गत कहा गया है कि माध्यमिक स्तर पर सेमेस्टर को लागू किया जाएगा। ठीक है बच्चों, तो मैंने अभी जो है वन लाइनर क्वेश्चन आप लोग को कंप्लीट करा दिया और इसको टोटल आप लोग पढ़ जाइए, देख लीजिए, तो आप लोग का वन लाइनर एक भी छूटे नहीं, छूटेगा नहीं। ठीक है, तो गारंटी है कि एक वन लाइनर क्वेश्चन इतना पढ़ जाइएगा, इसमें से पक्का है कि आएगा ही आएगा। इसलिए जो है वन लाइनर क्वेश्चन टोटल देख लीजिएगा और पढ़ लीजिएगा। और सारे वन लाइनर क्वेश्चन जो हैं वो सब्जेक्टिव जो मैंने बताए हुए हैं उस पर है, और एमसीक्यू का भी मैंने वीडियो बना दिया है, उसको भी आप लोग देख के और पढ़ लीजिएगा। एमसीक्यू का क्वेश्चन भी उसमें से एक भी नहीं छूटेगा। ठीक है, तो इस तरह जो है आप लोग अपना सिलेबस प्रिपेयर कर लीजिए और नेक्स्ट वीडियो में अगले क्वेश्चन के साथ मिलते हैं। Thanks for watching, thanks for Bareilly. Video अच्छा लगे लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you.